खौजासराओं ने एक प्रेस क्राणफर्स से खताब करते हुए कहा कि हमारे गुरू हमारे साथ इंतहाई जुलम कर रहे हैं, हमारे नौजवानों को नशा की लत्व में मुप्तला करके उनसे अपने मकासद हसल कर रहे हैं, दीगर ये कि एक नीलम नामी खौजासरा कराची मे तीस सपारे हिफज कर चुका था, उसको गुरू ने आठ लाक में बेज दिया, जिस पर हमने बगावत करते हुए अपने हकूँ के लिए जद्व जहत करने का अलान कर दिया है, शौकर सुल्तान बाट, फैसलाबाद, एमडी न्यूस फैसलाबाद, आईए देखते हैं, प् पेंटर तरीके से मेरा मौकफ दुनिया तक पहुंचाएंगी, अल्ला ताला का बनाया हुआ जिस्व हमारे पास अमानत है, इसको किसी भी तरीके से मस्नुई पांग देना दुनिया में ख्यानत होता है, बाज़ज़ा इनको गयर फित्रती बनागार आट, दस लाक, बीस ल करता है जिसका इलम उनके माँ बाप को भी नहीं होता, इसके अलावा इनको आप माजाएं अर्ज़ब की फार्दर निशा की दानत में मुख्तला कर दिया जाता है, बाकी तमाम मामूलात आपके सवालात के जरीए जवाब की सूरत में देता हूं, आपको अजादत है जिस म से आप सवालात कर सकते हैं, शुक्रिया, वो हॉस्पिटल से बच्चिये मिलती है, मेडिकल की, आद एक चीजित से लें कि कौन किस डॉक्तर से अपना अप्रेट दरवात जाते हैं, इन लोगों इपने जाती ही डॉक्तर रख के जाते हैं, तो तुने डॉक्तर आदिस रात पासरी इन शाला आज और सब लोगों कमी तरह से बहुत बहुत सलाम, जो हमारी ये आवाद सुने हैं, मुझे मेरे गुरू ने मुहमच शाहद और मुनी, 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 मुहमच शाहद मुनी ने मुझे आठ लाक रुपे में बेचा है, मैं कुरान पाक हाफिस था, तेस उपारे हाफिस कर चुका था, किराची में फिजाने हैं,